नमस्कार, आज हम एनटीपीसी स्नातक स्तरीय मेंस पेपर का डिटेल से प्रश्नों का अध्ययन करेंगे, जो 2017 में हुआ था। इसमें से कुछ प्रश्न होने वाले एनटीपीसी के सेकंड स्टेज में क्वेश्चन आने की संभावना है। तो आइए चलते हैं, गहराई से अध्ययन करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, क्रांतिकारियों की संस्था अभिनव भारत का गठन किसके द्वारा किया गया था? सही उत्तर है विनायक सावरकर। इससे दो महत्वपूर्ण बातें, इस संस्था का गठन 1904 ईस्वी में किया गया। इस संस्थान का दूसरा नाम यंग इंडिया सोसाइटी है। तीसरा महत्वपूर्ण बात, इस संस्थान के संस्थापक विनायक सावरकर के साथ साथ इसके भाई गणेश सावरकर भी थे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस देश ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली जीईओ जासूसी उपग्रह गाओफेन फोर की प्रक्षेपण किया? सही उत्तर है चीन। जीईओ का मतलब है जियो स्टेशनरी ऑर्बिट। यह ऑर्बिट पृथ्वी से छत्तीस हजार किलोमीटर की दूरी पर चारों ओर फैली होती है, जिसमें कई तरह के उपग्रह भेजे जाते हैं, जिससे समय का पूर्वानुमान एवं अन्य चीज़ों का पता लगाया जाता है। नेक्स्ट, माउंट सेंट हेलेंस नामक सक्रिय मिश्रित ज्वालामुखी स्थित है, कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका में। नेक्स्ट, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सैनिक विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? सही उत्तर है लॉर्ड कैनिंग। इसको सही से याद रखने के लिए स पर दो आयकर की मात्रा, क पर दो आयकर की मात्रा, न हर्षिकर न हर्षिकर, क ग दोनों में सिमिलर वर्ड मैच कर रहा है, इसलिए आंसर सैनिक मतलब कैनिंग। ऑप्शन ढूंढकर आंसर दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में बारहवां राष्ट्रीय आइस स्केटिंग चैंपियनशिप की मेजबानी किस राज्य ने की? सही उत्तर है जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट, भारत के संविधान में उल्लिखित उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या संशोधन अधिनियम 2008 के अनुसार भारत का सर्वोच्च न्यायालय भारत के मुख्य न्यायाधीश और अधिकतम कितने अन्य न्यायाधीशों से मिलकर बनाएगा?
बना है? आंसर होगा तीस। चूँकि यह संशोधन 2008 से पूछा गया है, इसलिए उत्तर होगा तीस। यदि वर्तमान में पूछा जाए तो इसकी संख्या है थर्टी टू ने बत्तीस, जिसमें चीफ जस्टिस को मिलाकर काउंट किया गया है। अगर अधिकतम न्यायाधीशों की कुल संख्या पूछा जाए तो थर्टी फोर होती है, लेकिन वर्तमान में थर्टी टू है। इन बातों को ध्यान में रखें। एक नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान देते हैं जो इसमें नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब की गई? तो इसका सही उत्तर होगा नाइनटीन फिफ्टी, उन्नीस सौ पचास। तीसरा महत्वपूर्ण बात, सुप्रीम कोर्ट के वर्तमान जज कौन है, अर्थात मुख्य न्यायाधीश? सही उत्तर है एन वी रमन्ना, जो कि अड़तालीसवें हैं। इनका पूरा नाम नुथलपति वेंकटा रमन्ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑप्टिकल फाइबर किसके सिद्धांत पर काम करता है? सही उत्तर होगा पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर। नेक्स्ट, अक्टूबर 2016 में दुनिया का सबसे बड़ा समुद्री संरक्षित क्षेत्र किस तट पर बनाया गया है? सही उत्तर है अंटार्कटिका। नेक्स्ट, बोम्बायला देवी लैशराम किस खेल में भारत का प्रतिनिधित्व करती है? सही उत्तर होगा तीरंदाजी। बोम्बायला देवी मणिपुर की रहने वाली है। Next, U N I T A R किसका संक्षिप्त रूप है? सही उत्तर है United Nations Institute for Training and Research. Next, कौन सा देश पहला कार्बन निगेटिव देश बना है? Bhutan. Answer Bhutan. Next question, वर्ष 2004 में नासा ने किस ग्रह का अध्ययन करने के लिए मैसेंजर अंतरिक्ष यान प्रक्षेपित किया था? सही उत्तर है बुध। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन करंट से है जो कि 2015 से है, इसे इग्नोर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का मल्टी एप्लीकेशन सोलर टेलीस्कोप कौन से सौर वेधशाला से परिचालित किया गया था? सही उत्तर है उदयपुर। नेक्स्ट, वायुमंडल की कौन सी परत में रेडियो संचार को प्रेषित किया जाता है? सही उत्तर होगा आयन मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी बैंक अपनी वेबसाइट के माध्यम से रेल टिकट बेचने के लिए भारतीय रेल से जुड़ा हुआ बनने वाला पहला बैंक है? सही उत्तर है आईसीआई बैंक। नेक्स्ट 2015 में संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईआरसीटी द्वारा वर्ष 2015 में जैसलमेर जोधपुर जयपुर होकर जाने वाली एक विशेष सेमी लग्जरी ट्रेन की शुरुआत की गई थी। इस ट्रेन का क्या नाम है? Desert circuit. Next question, भारतीय रेल का शुभंकर क्या है? सही उत्तर है भोलू हाथी। भगवान बुद्ध के जीवन से संबंधित चार पवित्र स्थानों में से कौन सा एक महाबोधि मंदिर परिसर स्थित है? ये ऑप्शन बेस्ड है, जिसमें आंसर गया होगा, जो कि बिहार में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोई पंचायत भंग हो जाए तो चुनाव कितने महीने के अंदर हो जाना चाहिए? आंसर, भंग होने की तारीख से छः महीने के अंदर। नेक्स्ट, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची भारत के राज्यों और केंद्रशासित प्रदेशों को सूचीबद्ध करती है? इसका सही उत्तर है पहली अनुसूची। इस अनुसूची के बारे में कुछ डिटेल से और जान लेते हैं। कुल अनुसूचियों की संख्या भारत में बारह है। पहला अनुसूची केंद्र और राज्य से संबंधित है। दूसरा अनुसूची अधिकारियों और मंत्रियों के वेतन से संबंधित है। तीसरा शपथ से संबंधित, चौथा प्रतिनिधित्व से संबंधित, पांचवा एससी और एसटी से संबंधित। इन पाँचों को इस ट्रिक के माध्यम से हम याद कर रख सकते हैं। जैसे कोई मजदूर एक साइट पे जाता है, वहाँ उसे वेतन दिया जाता है। वेतन लेने के बाद वो तय करता है कि हम इस काम को करेंगे, अर्थात वो शपथ लेता है। उसके बाद उस काम को सही तरीके से करता है, अर्थात उस काम को करने के लिए प्रतिनिधित्व करता है। तो पहला हो गया क्षेत्र देखा, दूसरा हुआ उसको रकम मिली, तीसरा हुआ शपथ लिया कि हम इस काम को कर देंगे, चौथा हुआ प्रतिनिधित्व करेगा उस काम को अब कर देगा। ये चार को इस प्रकार हम याद रख सकते हैं। इसके अलावा अन्य और पांच अनुसूची जो महत्वपूर्ण है वह है अनुसूची आठ, नौ, दस, ग्यारह और बारह। आठ संबंधित है भाषा से, नौ संबंधित है भूमि सुधार से, दस संबंधित है दल बदल से, ग्यारह अनुसूची संबंधित है पंचायती राज से, बारह अनुसूची संबंधित है नगर निगम से। इसको हम इस माध्यम से याद रख सकते हैं। भाषा से भा ले लिए, भूमि से भी ले लिए, हो गया भाभी, दल बदल का बदल ले लिए, भाभी बदल गई, राज के साथ शहर भाग गई। तो भाभी भ हो गया भाषा आठ, भी भाभी भूमि हो गया नौ, बदल हो गया दस, राज के साथ, राज मतलब ग्यारह, शहर भागे, शहर माने नगर बारह। तो इस माध्यम से आप इसको याद रख सकते हैं। चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ से। इसमें पूछा गया है भारत का कौन सा राज्य है जहां सबसे ज़्यादा आम का उत्पादन होता है? तो सही उत्तर होगा उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता गुफा के चित्र भारत में किसके स्वर्ण युग के प्रमाण है? आंसर होगा बौद्ध धर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली शताब्दी ईसा पूर्व से सातवीं शताब्दी ईस्वी के बीच विकसित गांधार कला जो बौद्ध दृश्य कला की एक शैली है, मुख्य रूप से किस राजवंश के दौरान निखरी गई? सही उत्तर होगा कुषाण काल। नेक्स्ट क्वेश्चन, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब लाया गया? सही उत्तर उन्नीस सौ छियासी। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान के अनुसार उच्च न्यायालय के किसी न्यायाधीश का स्थानांतरण एक जगह से दूसरी जगह करने का अधिकार किसे है? सही उत्तर है भारत का राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? आसान question, J J Thomson. Next, Bharat के ऐसे कितने राज्य हैं और संघशासित प्रदेश हैं जो समुद्र तट से सटे हैं? तो राज्य की संख्या नौ है और संघशासित प्रदेश की संख्या पाँच है जो कि समुद्र तट से सटे हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहूदियों के धार्मिक किताब का क्या नाम है? सही उत्तर है तोरा।
नेक्स्ट, बिजली के उपकरणों को वोल्टेज में अचानक होने वाले चढ़ाव को बचाने के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? सही उत्तर है surge protector. Next question, computer के संदर्भ में जीयूआई का पूरा नाम क्या है? सही उत्तर है graphical user interface. Next question, Nanda Devi hill किस भारतीय राज्य में स्थित है? सही उत्तर है उत्तराखंड। अब यह सेट समाप्त हो गया। इस सेट में लगभग 40 से 50 क्वेश्चन थे जो कि मेंस में पूछे गए थे, जो कि पूरा हो चुका है। अब अगले वीडियो का इंतज़ार रहेगा जिसमें 17 तारीख का सेकंड शिफ्ट में जितना GK पूछा गया उसका वीडियो आएगा। तो आप बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए education point PK for you. Thank you.